तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 2 सितंबर 2019 सोमवार के दिन का। तो आज के राशिफल के अनुसार आज का दिन जो है 12 में से 8 राशि वालों के लिए विशेष फलदायी रहेगा, वह अन्य 4 राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा सा सामान्य रहेगा। तो आज भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की तृतीया व चतुर्थी तिथि है। आज हरतालिका तीज का व्रत व सोमवार का एक विशेष संयोग बन रहा है, क्योंकि आज उदया तिथि में हस्त नक्षत्र होने के कारण हरतालिका तीज का यह व्रत करना अति शुभ फलदायी आज रहेगा। तो आज सोमवार का दिन है जो भगवान शिव जी को समर्पित है। तो सोमवार को सोम यानी चंद्र का दिन भी कहा जाता है। तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सोमवार का पहला अर्थ होता है चंद्रमा, दूसरा इसका अर्थ है वह देव है जिसमें सोमदेव भी जिसे अपना देव मानते हैं, यानी देवों के देव महादेव। तो पौराणिक कथाओं के अनुसार चंद्रदेव ने इस दिन भगवान शिव जी की विशेष पूजा आराधना की थी, जिससे उन्हें निरोगी काया प्राप्त हुई थी। तो इस दिन भगवान शिव जी को प्रसन्न करने के साथ साथ चंद्रदेव को भी प्रसन्न कर सकते हैं। तो यही वजह है कि आज के दिन भगवान शिव जी को विशेष तौर से पूजा जाता है। इस दिन भगवान शिव जी की सच्चे मन से पूजा आराधना करने से जीवन के बड़े से बड़े कष्टों का निवारण हो जाता है। वह हर प्रकार की मनोकामना भगवान शिव जी की कृपा से हमारी पूर्ण हो जाती है। तो सोमवार को यह विशेष उपाय आपको अवश्य करना चाहिए जो आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण कर सकते हैं। तो वह उपाय इस प्रकार से है, अगर किसी इंसान के दाम्पत्य जीवन या वैवाहिक जीवन में समस्याएं ज़्यादा आ रही हो तो सोमवार को प्रातःकाल शीघ्र उठ करके स्नान करके भगवान गौरी शंकर रुद्राक्ष, गौरी शंकर नाम का रुद्राक्ष आता है जो भगवान शिव जी के मंदिर में अर्पण करें। तो ऐसा करने से वैवाहिक जीवन के सारे कष्ट व्यक्ति के दूर हो जाते हैं। अगला उपाय इसमें यह है कि सोमवार के दिन प्रातःकाल शीघ्र उठ करके स्नान करना चाहिए और शिव जी के सामने शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव चालीसा या शिवाष्टक का पाठ श्रद्धापूर्वक करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान शिव जी शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और सभी समस्याएं अपने आप ही दूर होने लगती है। इसके अलावा अगला उपाय यह है कि सोमवार को प्रातःकाल स्नान करने के बाद बिल्व पत्र पर सफ़ेद चंदन लगा करके अपनी मनोकामना बोल करके भगवान शिव जी के ऊपर अर्पण करना चाहिए। तो ऐसा करने से प्रति सोमवार ऐसा करने से मनोकामनाएं शीघ्र पूरी हो जाती है।
अगला उपाय है कि सोमवार के दिन एक तांबे के पात्र में कच्चा दूध लेकर के भगवान शिव जी को चढ़ाएं और चढ़ा हुआ जल ला करके उस जल को अपने कार्यस्थल पर या व्यापार स्थल पर छिड़क देवें और ओम नमः शिवाय का श्रद्धा पूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से कारोबार में उपलब्धि या उन्नति होती है, सफलता प्राप्त होती है। तो आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल पाँच बज के उनसाठ मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम छः बज के बयालीस मिनट पर। आज दिन की शुरुआत हस्त नक्षत्र से होगी। आज शुक्ल नाम का योग आज रहेगा। आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के ग्यारह बज के पचपन मिनट से तो बारह बज के छियालीस मिनट तक रहेगा। तो इस शुभ मुहूर्त के दौरान कोई भी शुभ कार्य आप कर सकते हैं, किसी भी नए काम की शुरुआत आप कर सकते हैं। यह जो समय है काफ़ी श्रेष्ठ माना जाता है। आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के छियालीस मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के तीन बज के अट्ठारह मिनट तक चलेगा। इस समय आपको कोई नया व शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। आज राहु काल रहेगा प्रातःकाल सात बज के चौंतीस मिनट से तो प्रातः नौ बज के नौ मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान किसी भी कार्य की शुरुआत आप नहीं करें, कोई नया कार्य नहीं करें। आज दिशाशूल रहेगा पूर्व दिशा में, तो पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ या नए काम की शुरुआत नहीं करें या पूर्व दिशा की यात्रा भी आप नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता का यथाशक्ति नाम उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। इसके अलावा आज चौगड़िया के अनुसार शुभ मुहूर्त इस प्रकार से रहेंगे। प्रातःकाल अमृत का चौगड़िया आरंभ होगा पाँच बज के उनसाठ मिनट से तो प्रातः सात बज के चौंतीस मिनट तक रहेगा। प्रातःकाल शुभ का चौगड़िया नौ बज के नौ मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातः दस बज के पैंतालीस मिनट तक रहेगा। और दिन में चरका चौगड़िया आरंभ होगा दिन के एक बज के छप्पन मिनट से तो दिन के तीन बज के इकतीस मिनट तक रहेगा। और लाभ का चौगड़िया रहेगा दिन के तीन बज के इकतीस मिनट से तो शाम पाँच बज के छः मिनट तक रहेगा। और शाम को अमृत का चौगड़िया रहेगा पाँच बज के छः मिनट से आरंभ होकर के तो शाम छः बज के बयालीस मिनट तक रहेगा। तो चौगड़िया के अनुसार इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ या नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की खरीदी या बिक्री का कार्य आप कर सकते हैं। यह समय काफ़ी श्रेष्ठ आपके लिए रहेगा। तो आज जो है शुभ ग्रह योगों के प्रभाव के कारण 12 में से 8 राशि वालों को लाभ प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। वह अन्य 4 राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो आज आपकी राशि के अनुसार कुछ सरल से उपाय भी आपको हम बताएंगे, जिससे आपके विघ्न संकट बाधाएं दूर होगी और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिलेगी। आपका आर्थिक पक्ष भी काफ़ी मजबूत रहेगा। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज भाई बहनों मित्रों से आपके संबंध काफ़ी बेहतर रहेंगे। आप घर की जिम्मेदारियों को समझते हुए कार्य संपन्न करेंगे।
आज इस पर माता पिता को आप पर गर्व महसूस होगा। काम के कारण आपको घर से कहीं दूर जाना पड़ सकता है, जो आपके लिए लाभप्रद आज रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अपनी अभिलाषाओं की, इच्छाओं की पूर्ति में समय आपको अधिक लग सकता है। हालांकि आपकी आमदनी में वृद्धि होने के प्रबल योग आज बन रहे हैं और कार्य क्षेत्र में वरिष्ठ अधिकारियों से किसी बात को लेकर बहसबाजी आपकी हो सकती है, तो ऐसी स्थिति में खुद को शांत रखें, धैर्य धारण करें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय आपका दाम्पत्य जीवन मिला जुला रहेगा, जिसमें जीवन के साथ साथ आपका प्रेम और तकरार देखने को आपको मिलेगी। हालांकि जीवन साथी के स्वभाव में आप एक विचित्र गंभीरता का अनुभव आज कर पाएंगे। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो भाग्य का साथ आज आपको भरपूर मिल पाएगा और कामकाज के क्षेत्र में अच्छी सफलता आप प्राप्त कर पाएंगे। इस समय अचानक लाभ प्राप्ति के प्रबल योग आपके लिए बन रहे हैं। किसी भी अवसर को आज आप हाथ से जाने नहीं दें। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको जोड़ों से संबंधित कोई दर्द आदि हो सकता है, इसलिए आज शारीरिक स्वास्थ्य का आप विशेष ध्यान रखें। योग ध्यान का सहारा ले तो आज आपका स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। सफ़ेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी एवं पार्वती जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें और बिल्व पत्र अर्पण करें। यथाशक्ति ओम नमः शिवाय पंचाक्षरी महामंत्र का वहां बैठ करके उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यह जो समय है आपके पारिवारिक जीवन के लिए उत्तम संकेत दे रहा है। आपके घर में खुशियों का माहौल आज देखने को आपको मिलेगा। घर में भाई बहनों के बीच सामंजस्य की स्थिति देखने को आपको मिलेगी। हालांकि पिताजी से आपका वैचारिक मनमुटाव थोड़ा सा हो सकता है अथवा उनकी सेहत में आज गिरावट भी हो सकती है, इसलिए अपने पिता का विशेष ध्यान लें, उनके, उनका आशीर्वाद प्राप्त करें तो कार्य क्षेत्र में काफ़ी सफलताएं आपको मिलेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यह समय आपके लिए तनाव उत्पन्न कर सकता है, इसलिए किसी भी तरह के महत्वपूर्ण कार्यों को करना आपके लिए आज नुकसानदायक हो सकता है। ऐसे में समय के अनुसार ही किसी कार्य को करना आज आपके लिए लाभप्रद रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज अपने जीवन साथी के प्रति आपका लगाव ज़्यादा रहेगा। विद्यार्थी वर्ग पढ़ाई में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे, परंतु जिद्दी स्वभाव आज आपको परेशान कर सकता है। तो ऐसी स्थिति में आज अपने आप को नियंत्रण में रखना चाहिए तो आपके लिए दिन अनुकूल रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आर्थिक क्षेत्र में आपको भाग्य का साथ आज मिल पाएगा। निवेश अथवा शेयर बाजार से आपको धन लाभ मिलने के प्रबल संकेत आज बन रहे हैं। इस समय आपकी आर्थिक स्थिति वैसे काफ़ी मजबूत रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज के समय आपका स्वास्थ्य कुल मिलाकर के बेहतर होगा, आप मानसिक शांति महसूस कर पाएंगे। जो लोग पहले से किसी बीमारी आदि से ग्रस्त हैं उनके स्वास्थ्य में आज सुधार के योग बनेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका लाल रंग है। लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को कच्चा दूध व जल चढ़ाएं। यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का वहां बैठ करके उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत आज रहने वाली है और लाभ के लिए किया गया, किया गया जो प्रयास है आज आपको अच्छे परिणाम दे सकता है। इसलिए आप जिस क्षेत्र में कार्य करते हैं उस क्षेत्र में सदैव आगे बढ़ने का अपना प्रयत्न आप जारी रखें, आपको अच्छी कामयाबी आज मिल सकती है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यात्रा के कारण आपका खर्च आज बढ़ सकता है। इसके साथ ही यात्रा के दौरान शारीरिक कष्ट होना भी आपको संभावित है। इस समय आपके विरोधी पक्ष काफ़ी मजबूत रहेंगे, प्रबल रहेंगे। ऐसे में उनसे निपटने की आज तैयारी आप रखें या किसी भी प्रकार की सावधानी आज बरतते हैं तो आपके लिए उत्तम रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन साथी के साथ सामंजस्य बना करके चलें। यदि वह आपकी किसी बात को लेकर रूठ जाए तो उन्हें प्रेम से मनाने का प्रयत्न करें। विश्वास दिलाएं कि आगे से इस तरह की पुनरावृत्ति आप नहीं करेंगे। यानी आज तालमेल मिला मिला करके रखेंगे, तालमेल बना करके रखेंगे तो परिवार में माहौल आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज इंजीनियर के क्षेत्र में व्यवसायियों को आज ज़बरदस्त सफलता मिलने के योग हैं। आप आज के दिन अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए दूर यात्रा पर जा सकते हैं, इसका भी आज आपको काफ़ी लाभ मिल सकता है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो मानसिक शांति के लिए आपका आध्यात्मिक विषयों की ओर झुकाव ज़्यादा रहेगा और मौसम परिवर्तन के समय होने वाली बीमारियों से आज आपको बचकर कर रहना चाहिए, तो आज आपका स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके श्रद्धापूर्वक भगवान शिव जी का, पार्वती जी का पूजन करें और बिल्वपत्र और धतूरा उनको अर्पण करें। यथाशक्ति भगवान शिव जी के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क।
कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप नौकरी आदि करते हैं और कोई नए कार्य का शुभारंभ करना चाहते हैं या किसी तरह का कोई व्यवसाय करने का विचार आप कर रहे हैं तो आप इस समय कर सकते हैं। आपको अच्छा लाभ व सफलता प्राप्त आज हो सकेगी। जिस किसी कार्य की आज शुरुआत करना चाहते हैं उसे आप कर सकते हैं, उसमें अच्छा मुनाफा आपको मिल सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि मन में किसी चीज़ को लेकर व्याकुलता आपको नजर आ सकती है, तो इस समय आपको अपने क्रोध पर विशेष करके नियंत्रण रखना चाहिए, क्योंकि इसके कारण आप किसी फसाद में या विवाद में आज पड़ सकते हैं। तो विशेष करके अपने क्रोध को नियंत्रण में रखें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके संबंधों को लेकर कई तरह की समस्याएं आपको हो सकती है। यदा कदा घर में तनाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, इसलिए घर में सभी को विश्वास दिलाएं और तालमेल बना करके रखें तो बेहतर रहेगा। आज का माहौल आपके लिए उत्तम रहेगा। व्यवसाय की यदि आज हम बात करें तो जो जातक नौकरी आदि की तलाश कर रहे हैं उनके बढ़िया नौकरी आदि मिलने की संभावना बढ़ेगी। आपको प्रयत्न अपना जारी रखना चाहिए और पिता की ओर से आपको किसी प्रकार का आर्थिक लाभ मिल सकता है। किसी को पैसे उधार देने से आज आपको बचना चाहिए, वरना आपको नुकसान हो सकता है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज स्वास्थ्य के प्रति आप लापरवाह नहीं रहें। आज विशेष करके वाहन चलाने में सावधानी रखें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं और श्रद्धापूर्वक भगवान शिव जी का पूजन करें। 21 बिल पत्र उनको अर्पण करें। यथाशक्ति शिव जी के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को शुभ परिणाम आज इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको वाद विवाद से धन लाभ होने की संभावना ज़्यादा हो सकती है और आपको अपने ननिहाल पक्ष की ओर से अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकेगी। इस समय परिवार में समरसता का भाव आपको देखने को मिलेगा। परिवार का माहौल आपके लिए आज अनुकूल रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि व्यावसायिक जीवन में उतार चढ़ाव का सामना आज आपको करना पड़ सकता है। तो इस समय आपको भाग्य का भी साथ मिलेगा। आपको दाम्पत्य जीवन में तनाव का सामना भी आज करना पड़ सकता है। इसके साथ जीवन साथी की भी सेहत आज बिगड़ सकती है, तो उनके स्वास्थ्य का आज आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपके जीवन में परेशानियों का आपको सामना थोड़ा सा करना पड़ सकता है। आज परिवार में दोनों पति पत्नी के बीच अहम टकराव आपको नजर आ सकता है, इसलिए घर में तालमेल बना करके रखें, अच्छा माहौल बना करके रखें तो बेहतर होगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत होने में किस्मत का आपको पूरा साथ आज मिल पाएगा। हालांकि इस बात का आप ध्यान रखें कि किस्मत उन्हीं लोगों का साथ देती है जो लोग अथक परिश्रम करते हैं।
आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो इस समय आपकी सेहत दुरुस्त रहेगी और आपके विचारों में सकारात्मक भाव देखने को मिलेगा, जिससे आपका मन संतुष्ट व प्रसन्न रहेगा। इसका प्रभाव आपके शारीरिक स्वास्थ्य पर अधिक पड़ेगा, आपका स्वास्थ्य भी आज बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी एवं पार्वती जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। लाल पुष्प की माला व लाल चंदन का तिलक उनको अर्पण करें। यथाशक्ति शिव जी के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप किसी तरह का कोई निवेश करना चाहते हैं तो वह आज आप कर सकते हैं। आपके निवेश के लिए अच्छा आज का समय है। उस निवेश से आगे चलकर आपको आर्थिक लाभ के प्रबल योग बन रहे हैं, इसलिए आप अपने कार्य को बेहतर दिशा में देने में आज सफल हो सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कार्यस्थल में अपने सीनियर्स का सम्मान अवश्य करें, उनके दिशा निर्देशों का सही पालन करें तो बेहतर होगा और व्यावसायिक सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत करना आपको आवश्यक रहेगी। और इसके अलावा उच्च शिक्षा पाने के लिए विद्यार्थी वर्ग को आज थोड़ी सी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज परिवार में छोटी-छोटी बातों में आपके बीच तनाव उत्पन्न हो सकता है, तर्क कुतर्क हो सकता है। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए आप धैर्य रखकर धैर्य धैर्य रख करके काम करें। यदि साथी को आपके ऊपर किसी तरह का संदेह हो तो सबसे पहले उनके संदेह को दूर करने का प्रयत्न करें, तो इससे घर में माहौल काफ़ी अनुकूल रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो विदेश या दूर संबंधों से आपको आर्थिक लाभ मिलने की प्रबल संभावना है। इस समय आप कोई नया वाहन या फिर घर, प्रॉपर्टी आदि खरीदने का विचार कर सकते हैं, वह भी आज आपके लिए सफलतादायक हो सकेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको पेट से संबंधित कोई समस्या उत्पन्न हो सकती है, तो आज विशेष करके खान पान पर आप नियंत्रण रखेंगे तो आपके स्वास्थ्य के लिए बेहतर होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं और भगवान शिव जी को कच्चा दूध व जल अर्पण करें। ऋतुफल का भोग लगाएं, यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का वहां बैठ करके उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला।
तो तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको आगे बढ़ने और तरक्की करने के कई अवसर प्राप्त हो सकेंगे। नौकरी पेशा जातकों को पदोन्नति की सौगात आज मिल सकती है। इसके अलावा विदेशों या दूर में नौकरी के प्रस्ताव भी आज आपको मिल सकते हैं। आपकी योग्यता के अनुसार आज आपको सफलता के योग बन रहे हैं। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप व्यवसाय आदि करते हैं तो व्यावसायिक दृष्टि से उतार चढ़ाव की स्थितियां आज आपको देखने को मिल सकती हैं। इस समय आपके जो प्रतिद्वंदी है आपको पीछे रखने का पूरा प्रयत्न करेंगे, इसलिए आज आपको धैर्यपूर्वक काम करना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके प्रिय के बीच अहम का टकराव देखने को आपको मिल सकता है। जहां तक विवाहित जातकों का सवाल है, उन्हें दाम्पत्य जीवन में अच्छे परिणाम आज प्राप्त होंगे। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो धन लाभ, आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने के लिए आज समय आपको भरपूर अवसर प्रदान कर सकता है। तो इस समय आपके योग में कोई बड़ा धन लाभ भी बन रहा है। पैतृक संपत्ति में वृद्धि की प्रबल संभावनाएं आज आपके लिए बन रही है। तो आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से आपका रहेगा। किसी तरह के कोई पुराने रोग से उत्पन्न रोग उत्पन्न होने की संभावना आज हो सकती है, जिसके कारण शारीरिक परेशानियां आज आपकी बढ़ सकती है। तो आज विशेष करके खान पान पर नियंत्रण रखें, योग ध्यान का सहारा लें तो आज आपका स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं और शिव जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र के ऊपर सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें। यथाशक्ति शिव जी के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि स्थिर मन से किसी भी कार्य में अच्छी सफलताएं आप हासिल कर पाएंगे। मन को एकाग्र रखेंगे तो आज आपको काफ़ी सफलताएं मिल सकती है। आप गंभीर प्रवृत्ति के व्यक्ति वैसे हैं, इसलिए इस दिन आप गंभीरता से ही कोई कार्य करें तो अच्छी कामयाबी हासिल कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यदि आप किसी नौकरी आदि में हैं तो आपको अपने विरोधियों से आज सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि किसी भी तरह की राजनीति आपको आज परेशान कर सकती है, जिससे आपके करियर में ज़्यादा ही परेशानियां हो सकती है तथा उच्च पद प्राप्त करने में भी आज आपको समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। तो इसलिए आज आपको सावधानी पूर्वक कार्य व व्यवहार करना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन साथी से तालमेल बना करके चलेंगे तो आज का दिन आपके लिए बेहतर रहेगा। इस दौरान आपको जीवन साथी के क्रोध का भी शिकार होना पड़ सकता है, तो इसलिए अपने विवेक से काम ले तो बेहतर रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कारोबार से आपको जमकर लाभ होने के योग हैं। विदेशी या दूर स्रोतों से आमदनी प्राप्त होने के प्रबल संकेत आज आपके लिए बन रहे हैं।
आपके खर्च में वृद्धि की संभावना अधिक रहेगी, तो आज पैसों को सोच समझ करके खर्च करें, विशेष करके खर्च पर नियंत्रण बनाए रखें तो बेहतर रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो यदि आप किसी पुराने रोग से पीड़ित हैं तो इस समय आपको राहत उसमें मिल जाएगी। फिर भी आज आपको अपने शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए तो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को गंगा जल में केसर मिला करके उनको स्नान करवाएं। यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का वहां बैठ करके उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। तो धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज माता पिताजी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा और घर के सभी सदस्यों से आपके रिश्ते बेहतर होंगे। आपको अच्छे काम में भाई बहनों का पूर्ण सहयोग समर्थन मिल पाएगा। घर में बड़े बुजुर्गों की सेवा अवश्य करें, उनका आशीर्वाद लें और परिवार की खुशहाली एवं शांति के लिए घर में धार्मिक आयोजन हो ऐसा कोई काम करे तो बेहतर रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि किसी कारण से आपका मन परेशान अथवा दुखी है तो उस परेशानी का इलाज करें, वरना आपको नौकरी या व्यवसाय में नुकसान होने की संभावना अधिक रहेगी। और यदि आप पढ़ाई करते हैं, विद्यार्थी हैं, तो अपनी पढ़ाई में अधिक ध्यान देने की आज आपको आवश्यकता है, तो आपके लिए उत्तम रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो यदि आप किसी से स्नेह ज़्यादा करते हैं तो उसके लिए भी समय निकालना आपके लिए उत्तम रहेगा, तभी आपके स्नेह संबंधों में निखार रहेगा और परिवार में भी इससे माहौल काफ़ी बेहतर रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो पिता की ओर से आपको किसी प्रकार का आर्थिक लाभ आज मिलने के योग हैं। किसी को पैसे उधार देने से आज आपको बचना चाहिए, वरना आपका कोई भारी नुकसान हो सकता है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज विशेष करके आप खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण रखेंगे तो इससे आपका स्वास्थ्य काफ़ी उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार की श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। पंचमेवा का भोग उनको अर्पण करें, कर्पूर से आरती उतारें, यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर।
मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज साहस और पराक्रम के द्वारा किए गए कार्यों में आपको लाभ प्राप्त हो सकेगा तथा आर्थिक लाभ के लिए किया गया प्रयत्न आज आपका सफल हो सकता है। मेहनत से ही आपको इस समय अच्छा लाभ अर्जित हो पाएगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि भागदौड़ तथा तनावपूर्ण स्थितियां उत्पन्न हो सकती है, परंतु इस समय भागदौड़ और तनावपूर्ण स्थितियों में भी आपको अच्छा लाभ प्राप्त होने के संकेत बन रहे हैं, इसलिए आप मेहनत से पीछे हटने का प्रयास आज बिल्कुल नहीं करें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने जीवन साथी के साथ बेहतर समझ जिंदगी में खुशी, सुकून और समृद्धि ले आएगी। आज स्नेहपूर्ण व्यवहार आपका बहुत ही अच्छा रहेगा, जिससे घर में माहौल आपके लिए अनुकूल भी रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कार्य क्षेत्र में आपके कुशल कार्यों को सराहा जाएगा, आपको सम्मान मिल पाएगा। सीनियर्स आपके कार्य की तारीफ करेंगे। आज के दिन आपके योग में प्रमोशन होगा, मनचाही जगह पर आपका प्रमोशन या उन्नति आपको मिल पाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें, यदि आपको पुराना कोई रोग है तो आज आपको अपने शारीरिक स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। विशेष करके योग ध्यान का सहारा लें तो आज आपका स्वास्थ्य और भी बेहतर रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव जी को गंगा जल व गंगा जल में चंदन मिला करके स्नान करवाएं। यथाशक्ति उनको वस्त्र अर्पण करें, ऋतु फल का भोग लगाएं और उनके नाम मंत्रों का वहां बैठ करके जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। तो कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कुछ जरूरी योजनाएं क्रियान्वित आपकी होगी और ताज़ा आर्थिक मुनाफा आपको प्राप्त करवाएगी। आज का दिन आपके लिए काफ़ी श्रेष्ठ प्रदर्शन और खास कामों के लिए आज रहेगा। घरेलू मोर्चे पर बढ़िया खाने, गहरी नींद का आनंद आज आप ले पाएंगे। आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा व्यतीत होगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज कुछ ऐसा दिन है जब चीज़ें उस तरह की नहीं रहेगी जैसी आप सोच रहे थे। तो इस दौरान आपको धैर्य से आज काम लेना चाहिए। खास करके विद्यार्थी वर्ग को पढ़ाई में किसी प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए मन को एकाग्र रखें तो आज आपके लिए बेहतर रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय साथी आपके जज्बातों को समझेगा और आपको महत्व देगा। आप पर भी भरोसा, आप उन पर भी भरोसा बनाए रखें और उनके विश्वास को टूटने बिल्कुल नहीं दें।
ऐसे कई अवसर आएंगे जिसमें आप दोनों का स्नेह गहरा हो जाएगा। आज का दिन वैसे पारिवारिक रूप से आपके लिए काफ़ी अच्छा है। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने के लिए यह समय आपको भरपूर अवसर प्रदान करेगा। इस समय आपके योग में कोई बड़ा लाभ होने का योग बन रहा है। पैतृक संपत्ति में वृद्धि की प्रबल संभावनाएं आज बन रही है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको शारीरिक स्वास्थ्य में कोई परेशानी हो सकती है, इसलिए विशेष करके मौसम संबंधी बीमारियों से सावधान रहें, खान पान पर नियंत्रण बनाए रखें तो आज आपका स्वास्थ्य बेहतर होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं, शिव जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें, उनको वस्त्र चढ़ाएं और ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके चढ़ाएं। यथाशक्ति शिव जी के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। तो मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि इस समय आप अपने करियर में नए मुकाम पर जा सकते हैं। आर्थिक मोर्चे पर भी इस समय आपको कई सौगातें मिल सकती है। धन लाभ होने के प्रबल संकेत आज आपके लिए बन रहे हैं। धन लाभ होने से आर्थिक स्थिति आपकी काफ़ी मजबूत रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अनावश्यक परिवार में किसी तरह का विवाद उत्पन्न होने की संभावना आज ज़्यादा रहेगी। ऐसा भी हो सकता है कि आपके परिवार के कोई व्यक्ति आज घर में किसी प्रकार का कलह उत्पन्न कर दें, तो इसलिए परिवार में थोड़ा सा तालमेल बना करके रखें तो आपके लिए बेहतर होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो साथी से छोटी छोटी तकरार आपकी उत्पन्न हो सकती है। आज अपने स्नेहपूर्ण व्यवहार पर किसी पर शक नहीं करें। आज किसी प्रकार की घर में शर्त आप नहीं रखें तो बेहतर होगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कारोबार से आपको जमकर लाभ होने के योग हैं। विदेशी या दूर स्रोतों से आमदनी प्राप्त होने के संकेत आज आपके लिए दिखाई दे रहे हैं। आपके खर्च में वृद्धि की संभावना आज अधिक रहेगी और आज पैसों को सोच समझ करके आप खर्च करें, विशेष करके खर्च पर नियंत्रण बनाए रखें तो आज आपके लिए बेहतर होगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आपको अपनी सेहत का आज विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। यह समय आपकी सेहत के लिहाज से ज़्यादा अनुकूल नहीं है। वक्त पर सो जाना, वक्त पर जागना, बस यही सीख लें तो आपकी तबीयत आज बेहतर होगी, आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका जामुनी रंग है। जामुनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार की श्रद्धा पूर्वक पूजन करें और 21 की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके भगवान शिव जी के ऊपर अर्पण करें। यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का वहां बैठ करके उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।